Hello everyone, welcome to success with Rai academy. आज का हमारा टॉपिक है चुरोंग रोवर, जो कि मंगल ग्रह पर भेजा गया है चीन द्वारा और चीन ने इतिहास रच दिया है। इस वीडियो में जो चुरोंग रोवर से संबंधित जितने भी आंकड़े हैं उसको हम देखेंगे, इस अभियान के बारे में जानकारी हासिल करेंगे, चीन का ये कौन सा अभियान था, चीन ने इसका नाम किसके नाम पर रखा है, और भी जितने भी तथ्य हैं, ये कितने दिन तक वहाँ रहेगा, इसका वजन कितना है, इसकी क्षमता क्या है, ये सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ये वीडियो इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि चीन ने इसे सफलतापूर्वक अभियान को चलाया है। उसके बाद हम मंगल ग्रह के बारे में भी पूरी जानकारी इस वीडियो के तहत हासिल करेंगे कि मंगल ग्रह क्या है और मंगल ग्रह को लाल ग्रह क्यों कहते हैं, मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं, सबसे पहला मंगल ग्रह यान कौन सा था और भारत का मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक अभी कोई अभियान चला भी है या नहीं, इन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में कवर किया जाएगा। इसलिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप पूरा देखिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो चीन ने चुरोंग रोवर पर चीन मंगल ग्रह पर पहुंचाया है उसके बारे में जान लेते हैं कि चीन का ये लैंडर पाँच टन वजनी है। इस लैंडर में कई तरह के वैज्ञानिक उपकरणों से लैस है। वैज्ञानिकों के को उम्मीद है कि ये तीन महीने तक सक्रिय रह सकता है। तो ये एक ब्रीफ नॉलेज थी। उसके बाद सबसे पहले हम मंगल ग्रह के बारे में जान लेते हैं। कुछ क्वेश्चन हैं जो लिख दिए गए हैं, अब एक एक करके इसके आंसर दिए जाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है कि मंगल ग्रह के बारे में जानकारी। देखिए, मंगल ग्रह सूर्य से चौथा तथा सातवां बड़ा ग्रह है। इसकी सूर्य से औसतन दूरी लगभग नवासी लाख किलोमीटर है। इस ग्रह का व्यास तकरीबन छह हजार सात सौ चौरानवे किलोमीटर है। तो ये तो मंगल ग्रह के बारे में जानकारी हो गई। मंगल ग्रह को लाल ग्रह क्यों कहते हैं? मंगल को लाल ग्रह भी कहते हैं क्योंकि मंगल की मिट्टी में लौह खनिज में जंग लगने की वजह से वातावरण और मिट्टी लाल दिखाई देती है। और फोबोस मंगल की सतह से सिर्फ 6000 किलोमीटर ऊपर परिक्रमा करता है। मंगल ग्रह के उपग्रह कितने हैं? मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, फोबस और डायमस। इन उपग्रहों को मंगल के द्वारा जो पकड़े हुए क्षुद्र ग्रह माना जाता है। इन उपग्रहों की खोज सन 1877, 1877 में असफ हॉल ने की थी। उन्होंने इसका नाम यूनानी जो पौराणिक कथाओं में यात्रा फोबस और डाइसस, जो कि युद्ध के देवता अरेस के पुत्र हैं, के नाम पर रखा था।
मंगल ग्रह का नाम जो ये चीन ने जो मंगल ग्रह भेजा है वो किसके नाम पर रखा गया है, ये हम आगे वीडियो में बताएँगे आपको। सबसे पहले मंगल ग्रह पर कौन सा यान पहुँचा था? वाइकिंग वन मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान था जो 20 अगस्त को 20 अगस्त 1975 को भेजा गया था और 19 जून 1976 को ये मंगल ग्रह की सतह पर पहुँच गया था। अब इसमें है भारत मंगलयान पर पहुँचा भी है या नहीं, यहाँ पर मंगलयान होगा। तो भारत द्वारा जो दो तिहाई अभियान असफल ही रहे हैं, मतलब जितना भी अभियान चलाया गया है मंगल ग्रह पर पहुँचने का, उसमें लगभग दो तिहाई असफल ही रहे हैं। परंतु 24 सितंबर 2014 को मंगल ग्रह पर पहुँचने के साथ ही भारत विश्व में अपने पहले ही प्रयास में सफल होने वाला देश बन गया है। किसके साथ? रूस, नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, इनके साथ साथ भारत चौथा देश बन गया था जिसने पहले ही प्रयास में मंगल पर पहुँचने में सफलता हासिल की थी। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जिन, जिनके बारे में जानना जरूरी था। अब हम फिर से चुरोंग रोवर की तरफ आते हैं और इसके बारे में जानकारी देखते हैं। चीन का चुरोंग रोवर सात महीने की अंतरिक्ष यात्रा पूरी करने के बाद मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक लैंड कर गया है। इसी के साथ चीन मंगल ग्रह पर रोवर भेजने वाले चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है। चीन ने मंगल ग्रह की सतह पर अपने यान चुरोंग की सॉफ्ट लैंडिंग कराकर यह साबित कर दिया है कि वो तकनीकी दृष्टि से काफी मजबूत है। दरअसल चीन का ये यान अब तक वहाँ पर भेजे गए यानों में सबसे अधिक वजनी है। चीन का ये लैंडर पांच टन वजनी है। इस लैंडर में कई तरह के वैज्ञानिक उपकरणों से लैस है। वैज्ञानिकों को उम्मीद है कि ये तीन महीने तक सक्रिय रह सकता है। अब इसका नाम किसके नाम पर रखा गया है ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये जान लेते हैं कि अग्नि देवता के नाम पर इसका नाम रखा गया है। चुरोंग नाम चीन के अग्नि देवता के नाम पर रखा गया है। अमेरिका इससे पहले सफलतापूर्वक नौ बार अपने अंतरिक्ष यान को मंगल ग्रह पर उतार चुका है। यही नहीं, वह मंगल यान के संचालन में भी सफल रहा है। चुरोंग छह पहियों वाला रोवर है। मंगल ग्रह पर उतरना एक बड़ी सफलता है जिसको चीन ने हासिल किया है। मंगल ग्रह के यूटोपिया प्लेनिशिया समतल तक पहुँचना है तो मंगल ग्रह के उत्तरी गोलार्ध का हिस्सा है। चीन ने इस रोवर में एक प्रोटेक्टिव कैप्सूल, एक पैरासूट और एक रॉकेट प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया है। मंगल ग्रह पर चीन के रोवर का उतरना एक बड़ी सफलता माना जा सकता है।
चुरोंग रोवर का काम, यानी कि एक नज़र में इसको देख लेते हैं, इसका काम क्या होगा, वहाँ पर ये क्या करेगा। ये लैंडर मंगल ग्रह की सतह और उसकी अंदरूनी सतह पर शोध करेगा। इसके अतिरिक्त ये वहाँ पर पानी की मौजूदगी का भी पता लगाएगा। साथ ही मंगल ग्रह पर मौजूदा बड़ी चट्टानों में मौजूद खनिजों को पता लगाएगा और मंगल के पर्यावरण की भी जानकारी धरती पर मौजूद कंट्रोल रूम को भेजेगा। चीन का रोवर यहाँ पर पानी की मौजूदगी के साथ जीवन का भी पता लगाएगा। यूटोपिया प्लेनिशिया ने से चीन यह रोवर मंगल ग्रह की तस्वीरें भेजेगा। चीनी इंजीनियर इस पर लंबे समय से काम कर रहे थे। मंगल ग्रह मुश्किल और चुनौतीपूर्ण पर्यावरण के लिए भी जाना जाता है। यहाँ धूल भरी आंधी बहुत शक्तिशाली होती है। किसी भी अंतरिक्ष मिशन के लिए यह बड़ी चुनौती होती है। मंगल ग्रह की सतह पर उतरने वाला सबसे भारी यान। चीनी मंगल पर, चीन मंगल पर किसी यान की सॉफ्ट लैंडिंग में सफलता हासिल करने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया है। सॉफ्ट लैंडिंग मतलब आप समझ सकते हैं सफलतापूर्वक। उसका चुरोंग लैंडर मंगल ग्रह की सतह पर उतरने वाला अब तक का सबसे वजनी यान माना जा रहा है, जो पाँच टन का है। मंगल ग्रह पर पहुँचने वाले रोवर का वज़न लगभग 240 किलोग्राम है और इसमें छह पहिए हैं तथा चार सौर पैनल लगे हुए हैं। यह प्रति घंटे 200 मीटर तक घूम सकता है। इसमें कैमरा, रडार और मौसम संबंधी मापक यंत्र जैसे वैज्ञानिक उपकरण लगे हुए हैं। तो इस वीडियो में हमने मंगल ग्रह के बारे में जाना है, मंगल ग्रह से जो जुड़ी जानकारियाँ हैं उनके बारे में जाना है और चुरोंग रोवर जो चीन ने भेजा है मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक अपने अभियान को किया है, उसके बारे में भी संपूर्ण जानकारी हासिल की है। और आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।